मुझे तो नहीं पता था कि कश्मीरी पंडितों के साथ क्या हुआ, हम उस जनरेशन के लोग हैं। बस इतना पता था कि उनको और माफ़ कीजिएगा लेकिन मैं ये थोड़ा कड़वा शब्द कि वो जुल्म झेल नहीं पाए, बड़ा आसान था उनके लिए, तो उन्होंने कहा चलो भाई सामान पैक करो और निकल लो, फिर कभी आ जाएँगे। तो विवेक जी, मेरा सवाल इसीलिए आपसे है।
तो पहले एक छोटी सी बात बोल दूँ कि जुल्म ना सह पाना कोई गुनाह नहीं हो सकता। जुल्म करना गुनाह है, जुल्म ना सह पाना नहीं है। दूसरा क्या है कि देखिए, मैं इस फिल्म को मैंने बहुत वक्त से काम करें, चार साल पल्लवी ने अपनी ज़िंदगी के, हमारे बच्चों ने, मैंने, सबने दिए। तो जो कश्मीर जो था, जिस भी कश्मीरी से मैं मिला, और कश्मीरी मुस्लिम्स, ये बड़े, ये भारत में कोई बताता नहीं, बड़े आश्चर्य की बात है, वो भी शिव को मानते हैं, जो पुराने जो हैं, अभी ये 1990 के बाद जो पैदा हुए वो नहीं, पर आप पूछिएगा वो भी शिव की, शिवरात्रि, महाशिवरात्रि में पार्टिसिपेट किया करते थे। तो शिव को जो है इंडियन कॉन्सेप्ट में मानते हैं, इनने सारा जहर पी लिया था। मुझे ऐसा लगता है कि इस पूरे आतंक का जो विष है ये कश्मीरी पंडित, कश्मीरी हिंदू कम्युनिटी ने पिया, और उसके बाद जिस तरह शिव ने एक तांडव नृत्य किया, उसी तरह से इनने पूरी तरह से अपने बच्चों को सिर्फ एजुकेशन, सिर्फ एजुकेशन, सिर्फ एजुकेशन। और उसका नतीजा यह है कि अभी जब हमारी फिल्म को वॉशिंगटन डीसी में सेनेटर्स, कांग्रेसमैन ने देखा, तो पहली बार सिनेमा के इतिहास में हमारी फिल्म को कांग्रेशनल रिसेप्शन कैपिटल हिल में मिला। और वहां पे, वहां पे वो जो डेमोक्रेट्स, वो जो डेमोक्रेट आ, आ, कुछ कांग्रेसमैन थे जो कि फ्री कश्मीर की कैंपेन में भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली शामिल थे और एब्रोगेशन 370 को लेकर काफ़ी गाली, उनको भी आके कोट अनकोट कैपिटल हिल में खड़े होके बोलना पड़ा कि it was a Kashmir genocide and we are so proud of this community that they today are the most educated community amongst the most educated community. मैं ये कहता हूं, देखो जिनको तुमने मार पीट के भगा दिया, उनके बच्चे आज नासा में, यानी वर्ल्ड की बेस्ट जगह पे काम कर रहे हैं, किताबें लिख रहे हैं, कितने ऑथर्स हैं, फिल्म मेकर्स हैं, क्रिएटिव में हैं, म्यूजिशियंस हैं, और वो बेचारे बच्चे जिनको एजुकेशन नहीं मिला, हाथों में पत्थर लेके दूसरे आदमी पे मार रहे हैं। तो इसलिए शिव को मैं लेके आया, because Shiv means कि सारा दर्द पी के भी विश्व के कल्याण के लिए काम करना।
और यहाँ पर।